12 स Psychology आज की इस वीडियू में हम आपको चोटी इलाइची खाने से होने वाले वारे में बताएंगे कि आपको पता है कि हमारी रशाई में पाय जाने वाले छोटी छोटी चीज़ें हमें कितना ज्यादा फाइदा देते हैं और उन्हीं चीजों में से एक हे हरी इलाइची हारी इलाइची को हम छोटी इलाइची के नाम से भी जानते हैं औ अंग्रेजी मेंग्रेय कारणूमम बोलते हैं तो आज की इस वीडियो में हम जब बात करेंगे छोटी इलाइची के फाइदे के बारे में फ्रेंड चोटी इलाइची एक तरह का मसाला है जिसे शौद बढ़ाने के लिए तो इस्तिमाल क्या ही जाता है उसके साथ साथ ही हमें सहद से सम्वन्धित भी कई फाइदे देती हैं जैसे कि मुह में infection रोगना immunity बढ़ाना इत्ते दी फ्रेंट्स छोटी इलाइची में बहुत सारे anti-oxidant vitamin mineral potassium flavonite इत्ते दी पाए जाते हैं इसी वज़ा से एक काफी ज्यादा फाइदे मांत मानी जाती है तो चलिए बात करते हैं छोटी इलाइची के फाइदे के बारे में तो दोस्तों इन वीडियो को सुरू करने से पहले मेरे आप से छोटा सा रिक्वेस्ट है की अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं और अभी तक मेरा चैनल को सबस्क्राइब नहीं क्या तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लिजे और उसका बाजू में जो बेल तोर पर हम इस्तिमाल करते हैं अगर आपके मुह में द्रगंत आते हैं तो मुह की द्रगंत को रोकती हैं इसके साथ साथ आपके दातों के लिए भी फाइदे मन्थ है जब आप मुह में छोटी इलाची चबाते हैं तो यह मुह में कैबिटी नहीं होने देती और कैबिटी पैदा करने वाले किटानूओं को भी मारती है नमबर टू पाचुन के लिए फाइदे मन्थ फ्रेंट्स आज के लाइफ स्टाइल में एक्षार पेट संबंधी शमुस्याओं हो जाते हैं जैसे कि आप आज ग्यास एसिडेटी इत्तेदी तो इन शमुस्याओं से निजात पा पानी पीते हैं तो यह आपके फेपड़ों के लिए भी फाइदे मन्थ रहती है एक फेपड़ों में ब्लड सर्कूलेशन को ठीक करते हैं एक रिपोर्ट में भी पाया गया है कि फेपड़ों और आपके दिल के लिए फाइदे मन्थ है नमबर फॉर रोग पृत्रोदोग छमता बढ़ाती है फ्रेंट्स जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि छोटी इलाइची में कई तरह के एंटी वक्सिन और विटामिन पाये जाते हैं यह हमारी रोग पृत्रोदोग छमता को बढ़ाते हैं अगर आप बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं तो बीमार को दूर नमबर फाइब ओजोन घटाने में मददगार फ्रेंट्स इलाइची में कई ऐसे तत्तो होते हैं जो कि ओजोन घटाने में मदद करते हैं कई डाइजेसियन भी ओजोन घटाने वाले डाइट में इलाइची का पानी जुरूर रिकवांट करते हैं क्योंकि इलाइची को सब्सक्राइब की मैंने श्रू में बताए कि आपके पाचन के लिए फाइदेमाद है तो अगर आपको कब्ज की समुस्या है तो आपको इलाइची पका कर उसका पानी पीना चाहिए एक आप जो बदहजमी और एसिदेटी इन समुस्याओं से निजात दिलाता है नमर सेविन बीबी को कम करता है फ्रेंड्स अगर आप हाई बीबी के प्रबैलेम से प्रेशान है तो आपको इलाइची का शेबोन जरूर करना चाहिए यह हाई बीबी को कंट्रूल करता है और घबराहट इत्तेदी से बचाता है नमर एट मर्दों के लिए फाइदे मन्थ फ्रेंड्स अगर आपका इस्टेमिना कम है बेट पर अच्छे से परफर्फरमेंस नहीं कर पाते तो आपको रात को सोने से पहले दूद में दो तीन इलाइची उबाल कर पीना चाहिए यह मर्दों के इस्टेमिना बढ़ाती है निशाओ से निजाद दिलाते हैं और इंफिक्शन को दूर करते हैं जिसे की मुत्र शमंद शमुश्यों दूर होती है और मुत्रों खुल कर आता है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसी लेगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगे तो बी झाल झाल